हेलो दोस्तों, Stock Ki Advice यूट्यूब चैनल के एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे National Aluminium Company Limited यानी कि NALCO के बारे में। सबसे पहले हम देख लेते हैं कंपनी का फ्राइडे का दिन कैसा रहा। तो अपनी प्रीवियस क्लोजिंग जो कि सत्तर रुपये साठ पैसे की थी, उसके मुकाबले शेयर ओपन होता है सत्तर रुपये के लेवल पे, उसके बाद ये गिरता है और सिक्सटी नाइन रुपीज़ का लो बनाता है। हालांकि फिर ये बढ़ता है और सत्तर रुपये पचासी पैसे का हाई मारने के बाद हल्का सा गिर के यानी कि सत्तर रुपये पैंतीस पैसे के आसपास क्लोज होता है। अपनी प्रीवियस क्लोजिंग के मुकाबले शेयर में लगभग 0.35% की गिरावट रहती है। अब हम पाँच दिनों की बात कर लेते हैं तो पाँच दिन में शेयर ने लगभग 4.29% के नेगेटिव रिटर्न दिए हैं। अगर हम एक महीने की बात करेंगे तो शेयर ने लगभग 0.28% के नेगेटिव रिटर्न दिए। वहीं हम बात करें छः महीने की तो शेयर लगभग चौंतीस परसेंट के नेगेटिव रिटर्न दे चुका है। अगर हम बात करेंगे ईयर टू डेट की तो शेयर ने लगभग बत्तीस परसेंट के नेगेटिव रिटर्न दिए हैं। अगर हम बात करेंगे एक साल की तो शेयर लगभग इक्कीस परसेंट के नेगेटिव रिटर्न दे चुका है। अगर हम बात अगर हम बात करेंगे पाँच सालों की तो शेयर लगभग फ्लैट रहा है, या फिर आप बोल सकते हो शेयर ने लगभग आधे परसेंट के नेगेटिव रिटर्न दिए हैं। अब हम बात कर लेते हैं इसमें हमारा क्या व्यू होना चाहिए। तो इसमें हमारा लॉन्ग टर्म का व्यू होना चाहिए, क्योंकि इसमें जो गिरावट है वो शॉर्ट टर्म की है और इसमें गिरावट की वजह थी एल्यूमिनियम की डिमांड में कमी पाई गई थी। चलिए अब हम देख लेते हैं शॉर्ट टर्म में हमारे क्या टारगेट होने चाहिए। तो हमारा जो पहला रेजिस्टेंस है वो सेवेंटी फोर रुपीज़ के लेवल पे, अगर इस लेवल को शेयर तोड़ता है तो फिर इसमें अट्ठासी एट्टी एट रुपीज़ के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। अगले लेवल की बात करें तो अगला जो रेजिस्टेंस है वो है एटी एट रुपीज़ के लेवल पे, अगर शेयर इस लेवल को तोड़ता है तो फिर इसमें नाइन्टी फाइव रुपीज़ तक के टारगेट देखे जा सकते हैं। अब हम बात करते हैं सपोर्ट की, तो इसमें सपोर्ट है सिक्सटी सेवन रुपीज़ के लेवल पे, अगर शेयर इस लेवल को तोड़ता है तो इसमें साठ रुपये तक के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। वहीं वहीं हम बात करें अगले सपोर्ट की तो साठ रुपये के लेवल पे अगर शेयर इसे तोड़ते हैं तो इसमें पचास रुपये तक के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। आशा करूंगा ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।